हेलो एवरीवन दोस्तों, नमस्कार, गुड इवनिंग, कैसे हैं आप सब? दोस्तों यहाँ पर ITI Technician की एक new Vacancy दोस्तों आई है, जो कि राष्ट्रीय प्रौद्योगिकी संस्थान के दोस्तों तरफ से आई है। दोस्तों यहाँ पर सैलरी की मैं बात करूँ दोस्तों, पच्चीस हज़ार से लेकर के इक्यासी हज़ार एक सौ तक इसकी सैलरी है। दोस्तों ये प्रतिमाह वेतन होगा और जो दोस्तों ये जॉब है ये बिल्कुल परमानेंट है, गवर्नमेंट जॉब है। तो दोस्तों आईटीआई वाले एक अच्छी जॉब आई है आप लोग के लिए, तो आपसे रिक्वेस्ट है इस वीडियो को पूरा देखना। मैं सब कुछ डिटेल में यहाँ पर आपको बताऊंगा कैसे अप्लाई करना है, कितनी वैकेंसी है कैटेगरी वाइज, और सब कुछ इन्फॉर्मेशन दोस्तों मैं अप्लाई से लेकर के सब कुछ सारा इन्फॉर्मेशन देने वाला हूँ। दोस्तों आपको पता है यहाँ पर हर रोज़ यहाँ पर हम आईटीआई संबंधित और पॉलिटेक्निक और बीटेक से संबंधित दोस्तों यहाँ पर new Vacancy update हम लाते हैं। और साथ ही साथ दोस्तों यहाँ पर जॉब की बिल्कुल हंड्रेड परसेंट गारंटी होती है अगर आप अप्लाई करेंगे। दोस्तों बिल्कुल लीगल और ऑफिशियल notification मैं लेकर आता हूँ। इसमें दोस्तों कोई भी एक परसेंट का भी कोई डाउटफुल मैं notification आपको नहीं दिखाता हूँ, ठीक है। तो दोस्तों ये बिल्कुल मैं यहाँ पर लिंक भी आपको मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा, लिंक पे क्लिक करेंगे तो वहाँ पर आपको डायरेक्ट आप अप्लाई भी कर सकते हैं और notification भी डाउनलोड कर सकते हैं, ठीक है। तो चलिए वीडियो को शुरू कर दोस्तों, वीडियो को शुरू से लास्ट तक जरूर देखना। दोस्तों मैं यहाँ पर इसकी ऑफिशियल वेबसाइट से मैंने ये डाउनलोड कर लिया है, ठीक है। आपको मैं लिंक दे दूंगा डिस्क्रिप्शन में, आप भी वहाँ से डाउनलोड कर लेना। लेकिन रुको रुको, डाउनलोड करने से पहले आप पूरी वीडियो देख लो, क्योंकि आप तो देख ही लोगे डाउनलोड करके, बट यहाँ पर दोस्तों आप मिस करेंगे तो फिर आपके लिए दिक्कत हो सकती है। देखिए दोस्तों यहाँ पर जो वीडियो है ये दोस्तों है advertisement for recruitment of the at various non teaching position, ठीक है। तो दोस्तों इसमें आईटीआई की क्या पोजीशन है, देखिए पहला रजिस्ट्रार है, लाइब्रेरियन है, असिस्टेंट रजिस्ट्रार है, टेक्निकल ऑफिसर है। इसके बाद थोड़ा सा नीचे जा जाएंगे दोस्तों तो यहाँ पर आपको मिलेगा S S S S assistant, superintendent, senior technician, senior assistant, stenographer, technician और जूनियर असिस्टेंट, ठीक है। तो टेक्नीशियन तो आपको दिख गया है दोस्तों, ठीक है। इसके नीचे दोस्तों यहाँ पर और कोई वैकेंसी अब नहीं बची है। अब यहाँ पर दोस्तों बात करते हैं जो टेक्नीशियन है ना उसमें कितनी पोस्ट है और बाकी जो आईटीआई के संबंधित जितनी वैकेंसीज हैं। दोस्तों यहाँ पर जो टेक्नीशियन की जो पोस्ट है आप देख सकते हैं यहाँ पर ये लेवल थ्री है इसमें दोस्तों, और ये डायरेक्ट रिक्रूटमेंट है। चार दो छः दो चौदह टोटल अट्ठाईस पोस्ट दोस्तों यहाँ पर है, ठीक है। अब दोस्तों हम बात कर लेते हैं यहाँ पर कि जो क्वालिफिकेशन है एसेंशियल क्राइटेरिया वो कितनी है रजिस्ट्रार के लिए, ठीक है। हमें देखना है दोस्तों टेक्नीशियन के लिए, तो हम लाइब्रेरियन देखेंगे दोस्तों। इसमें लाइब्रेरियन में भी दोस्तों यहाँ पर आईटीआई नहीं मांगा है, जो आईटीआई मांगा है बस वही हम देखेंगे। असिस्टेंट रजिस्ट्रार दोस्तों यहाँ पर इसमें भी आईटीआई नहीं मांगता। टेक्निकल ऑफिसर दोस्तों इसमें बी बीटेक मांगा हुआ है। टेक्निकल असिस्टेंट दोस्तों इसमें बी ई बीटेक मांगा हुआ है। जूनियर इंजीनियर दोस्तों इसमें बी ई बीटेक मांगा गया है, ठीक है। इसको दोस्तों सुपरिटेंडेंट सुपरिटेंडेंट है, बैचलर डिग्री मांगा है। सीनियर टेक्नीशियन दोस्तों यहाँ पर सीनियर इसमें आईटीआई मांगा गया है, ठीक है। सीनियर टेक्नीशियन में तो दोस्तों यहाँ पर जो क्वालिफिकेशन डिटेल दिया गया है आप देखेंगे ध्यान से।
सीनियर सेकेंडरी मतलब बारहवीं साइंस होना चाहिए गवर्नमेंट स्कूल से या फिर प्राइवेट स्कूल से, जो कि मिनिमम साठ परसेंट यहाँ मार्क्स होना चाहिए। या फिर बारहवीं पास फ्राम गवर्नमेंट स्कूल और आईटीआई सर्टिफिकेट होना चाहिए, ठीक है, इस ट्रेड अप्रोप्रिएट ट्रेड से जो कि रिक्वायरमेंट है। या फिर दसवीं पास कम से कम साठ परसेंट मार्क्स दसवीं पास होना चाहिए और आईटीआई सर्टिफिकेट दो साल का होना चाहिए उस ट्रेड संबंधित। या फिर दोस्तों आपके पास डिप्लोमा होना चाहिए इंजीनियरिंग में तीन साल का, ठीक है। या फिर दोस्तों डिजायरेबल डिग्री यहाँ पर बैचलर डिग्री है, ठीक है। Not exceeding thirty three year, तैंतीस साल से उम्र अधिक नहीं होनी चाहिए। इसको दोस्तों यहाँ पर सीनियर टेक्नीशियन है, ठीक है। और इसके बाद हम बात देखते हैं टेक, टेक्नीशियन एसेंशियल क्राइटेरिया, ठीक है। तो दोस्तों यहाँ पर टेक्नीशियन, इसके पहले दोस्तों तो कौन सा था, इसके पहले मैंने बताया यहाँ पर सीनियर टेक्नीशियन, ठीक है, जो कि इसमें आईटीआई मांगा था। हम सीनियर टेक्नीशियन दोस्तों यहाँ पर वैकेंसी देख लेते हैं कितनी वैकेंसी है ऊपर। तो देखिए ये वैकेंसी दोस्तों यहाँ पर है सीनियर टेक्नीशियन की, टोटल आठ पोस्ट है, ठीक है। और सॉरी ऊपर वाला है नौ नंबर पे है। टोटल जो है दोस्तों यहाँ पर चौदह पोस्ट है, ठीक है। अट्ठाईस ये है, चौदह ये है दोस्तों, लगभग बयालीस पोस्ट के आसपास है, जो कि आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है। आप थोड़ा सा नीचे दोस्तों आते हैं, नीचे नीचे आके दोस्तों यहाँ देखते हैं टेक्नीशियन के लिए क्वालिफिकेशन क्या क्या है। बारहवीं दोस्तों साठ परसेंट मार्क्स होनी चाहिए, बारहवीं प्लस आई टी होनी चाहिए फिफ्टी परसेंट मार्क्स। दसवीं पास दोस्तों दस परसेंट सिक्सटी परसेंट से या फिर दो साल का सर्टिफिकेट होना चाहिए, या फिर नहीं दोस्तों बारहवीं प्लस दो साल का आपके पास आई टी होनी चाहिए, या फिर diploma in engineering three year duration in relevant from a recognise university government या पॉलिटेक्निक, ठीक है। Not exceeding twenty seven year, सत्ताईस साल से अधिक नहीं होना चाहिए, आपको रिजर्वेशन मिलेगा, घबराइए नहीं। जूनियर असिस्टेंट, इसको दोस्तों यहाँ पर जनरल इन्फॉर्मेशन है, ठीक है। रिजर्वेशन पॉलिसी की बात करी गई है, जो मिलता है आपको मिलेगा, ठीक है। उम्र में छूट भी मिलेगी आपको, देखिए उम्र में छूट की बात भी कहा गया है, ठीक है। तो the all qualification and experience will be recognise as on the last date of the application submission. Application जो लास्ट डेट है उससे पहले सब कुछ कंप्लीट होना चाहिए, तभी आपकी जॉब इसमें लग सकती है, ठीक है दोस्तों। अदर इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन दोस्तों आप यहाँ से पढ़ लेना, जो भी दिया है आप स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे, ठीक है। एप्लीकेशन प्रोसीजर, कैसे फॉर्म फिल करना है। Application fee of the A N R एक हज़ार रुपये दोस्तों फीस है जनरल और ओबीसी का, और पाँच सौ रुपये दोस्तों यहाँ पर है एस सी और एस टी का, ठीक है। एस सी एस टी का पाँच सौ और जनरल ओबीसी का एक हज़ार रुपये है।
ऑनलाइन पेमेंट करना दोस्तों यहाँ पर, ठीक है, स्टेट बैंक ऑफ इंडिया के थ्रू। ये आपका वेबसाइट है और एक्सेस करना दोस्तों यहाँ पर W W dot online S B I dot com. Click on the State Bank of collect, select State Bank Assam, select type of the category educational institution, select the name of the institution, online fee collection account N I T Silchar, ठीक है दोस्तों यहाँ पर एन आई टी सिलचर की बात की जा रही है। जो वैकेंसी आई है एन आई टी सिलचर में आई है, आसाम के, ठीक है, आसाम का एन आई टी सिलचर में। Select the payment category non teaching recruitment, fill the necessary field. इसके बाद आपका फॉर्म यहाँ दोस्तों भर जाएगा। Candidate possessing request qualification and experience are required apply through the online portal. आपको दोस्तों यहाँ पर ऑनलाइन फॉर्म भरना है, recruitment dot N I T S dot A C in पर जाना है। Ten days from the date of the publishing of the advertisement in employee news up to seventy seventeen thousand मतलब seventeen hundred hours. The prescribe format of the application for form. दोस्तों यहाँ पर ये जो ऑफिशियल वेबसाइट है recruitment dot N I T S dot S dot in, इस पर जाएंगे तो आपको यहाँ पर सब कुछ इन्फॉर्मेशन सारी चीज़ें आपको देखने को मिल जाएंगी, ठीक है। The hard copy of the application should include the following: duly filled application from the online generated, ठीक है, जो आप ऑनलाइन फॉर्म भरेंगे उसका भी फील्ड ले लेंगे आप। सभी documents self attested, declaration form, transaction slip होना चाहिए जो आप फीस जमा करेंगे, एनओसी क्लियरेंस, ठीक है, यही सब दोस्तों आपके पास होनी चाहिए फॉर्म भरते समय, बस और कुछ नहीं है। हाँ, वेबसाइट मैंने बता ही दिया है, ठीक है, इसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा, वहाँ से जाकर अप्लाई कर सकते हैं दोस्तों। आई टी आई वाले दोस्तों वैकेंसी है। आई थिंक आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी। मिलते हैं अगले वीडियो new Vacancy के साथ। जय हिंद।